हमारी और आपकी मुहिम अब रंग ला रही है। कहीं ना कहीं अब हमारे शहर में भी बदलाव की किरण नज़र आ रही है। नमस्कार, प्रणाम, जोहार। मैं कुमार शुभम Bokaro Reports में आप सभी का स्वागत करता हूँ। मुहिम क्या थी और अब बदलाव क्या नज़र आ रही है, आइए उस पर बात करते हैं। मुहिम हमारी शुरू से ये रही है कि हमारे शहर में जो बदलाव, जो डेवलपमेंट कहीं थम सा गया था, उसे हम फिर से जगाना चाहते थे और फिर से हम अपने शहर में भी बदलाव देखना चाहते थे। कहीं ना कहीं उससे युवाओं पे जो गलत प्रभाव पड़ रहा था वो भी हम आपको लगातार नज़र दिखा रहे थे। अब जब बदलाव की बात कर रहे हैं, वो बदलाव क्या है? बदलाव यह है, जो सेक्टर हम सोचते थे, सेक्टर एट और नाइन, हमने देखा पहले भी कि डेवलपमेंट अगर देखा जाए बीजीएच के गेट के आगे और बीजीएच के गेट के पीछे, तो दो बोकारो स्टील सिटी नज़र आता था। हमने ये भी आपको दिखाया था। उस वहाँ हमने बदलाव देखा, वहाँ पे हमने डेवलपमेंट देखा, लेकिन कहीं ना कहीं ये सोचते थे कि कहीं अब एट नाइन अब रह ना जाए। लेकिन अब हम ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पे भी अब आप देख सकते होंगे, मैं कैमरा टीम से कहूँगा दिखाने को, आप देख सकते होंगे कि यहाँ पे भी अब सड़क चौड़ीकरण का काम किया जा रहा है। हालांकि ये भी बता दूँ आपको, ये पिछले पंद्रह बीस दिनों पहले ही ये किया गया और अब हम जो देख रहे हैं कि प्रक्रिया कहीं ना कहीं धीमी है, लेकिन बदलाव आ रहा है जो हमारे शहरवासियों को भी रास आ रहा है। हमने अगर देखा होगा तो अभी हम हर अपने सेक्टर में देख पा रहे होंगे कि स्ट्रीट्स का भी काम किया जा रहा है, स्ट्रीट्स भी बनाए जा रहे हैं, साथ साथ मेन सड़कों को भी बनाया जा रहा है। फोर की बात करें तो वहाँ पे कई काम हो चुके हैं, कई वहाँ भी बाकी है। लेकिन अगर हम बात सेक्टर एट नाइन की करते हैं तो यहाँ भी बहुत कुछ पे काम करना बाकी है। लेकिन हाँ, फिर से आपको बताऊं कि ये सड़क चौड़ीकरण का काम किया जा रहा है, जहां पे आप देख सकते हैं कि किनारे को छील दिया गया है और फिर से लेवलिंग किया गया है, जहां पे अब सड़क बनाया जाएगा। अब देखने वाली बात यह भी है कि कितने दिनों में बनाया जाएगा, क्या अब अगर सड़क बनाया जा रहा है तो क्या क्वार्टरों का भी फिर से जो काम बाकी है वो भी किया जाएगा या सिर्फ सड़क बना के छोड़ दिया जाएगा। हमने देखा है कि पिछले दो ढाई सालों में कुछ कुछ बदलाव आ रहे हैं। प्रक्रिया धीमी है, लगातार हम इस पर बात किए कर रहे हैं कि प्रक्रिया धीमी है, लेकिन हाँ, एक खुशी की बात यही है कि हमारी और आपकी जो मुहिम थी, शुरुआत से जो हम लगे हुए थे कि हमारे शहर में अब डेवलपमेंट होना चाहिए, होना चाहिए, और आज वो नज़र आ रहा है, बदलाव की किरण नज़र आ रही है। अब हम आपको बदलाव की क्या बात है वो भी अब आइए आगे दिखाते हैं। हिस्सा हमने अभी आपको दिखाया एट नाइन में, जहाँ पे हमने बताया कि कैसे लोगों ने ये सोचना ही बंद कर दिया था कि अब वहाँ पे बदलाव हो सकता है, लेकिन अब वहाँ पे कुछ झलकें नज़र आ रही हैं। अब और बदलाव की बात करें तो ये भी उन्हीं हिस्सों में था। ये जो रीजन है, ये कुमार मंगलम स्टेडियम, इधर पीछे क्रिकेट स्टेडियम, यहाँ से हम जाएंगे तो फाइव फोर की तरफ चले जाएंगे, इधर से हम सिटी सेंटर की तरफ चले जाएंगे। अगर आपको याद हो तो ये सड़कें भी कैसी थी, यहाँ पे भी अब लोग ने सोचना बंद कर दिया था कि ये सड़कें अब फिर से बनेंगी। इसी जगह पे आ, कितने मवेशी और अन्य जानवरों की लाशें फेंकी फेंक दिए जाते थे, जिससे बहुत ही ज़्यादा गंदी बदबू भी आती थी। लेकिन आज हम इधर नज़र डालें तो बदलाव अगर आप देख सकते हैं तो सड़कें बनी हुई हैं। साथ ही साथ अगर आप कुमार मंगलम स्टेडियम की तरफ भी नज़र डालें तो आप देख सकते हैं बाउंड्री वॉल को पेंट कर दिया गया है। साथ ही साथ एक और चीज़ जो हम खास करके बताते रहते थे कि हम ये भी देखते थे कि कैसे शाम के वक्त बोकारो स्टील सिटी अंधेरे में खो सा जाता था। अगर मुख्य मार्गों की बात छोड़ दें, अगर अंदर की अंदर की सड़कों की बात करें तो यहाँ पे कहीं भी सड़क के पास स्ट्रीट लाइट्स मौजूद है या नहीं है, लेकिन काम बराबर ही है, न के बराबर ही उन स्ट्रीट लाइट्सों का भी इस्तेमाल हो पा रहा था। नज़र डालेंगे तो यहाँ पे ऐसे कतारबद्ध में, जैसे अगर ये स्ट्रीट लाइट्स पहले जो पुराने हैं वो उनको छोड़ के अब नए खंभे गाड़ने की जगहें बनाई जा रही हैं। अगर आप यहाँ, मैं अपने कैमरा टीम से भी कहूँगा ये दिखाने को कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अब प्लॉट्स बनाए जा रहे हैं जहाँ पे स्ट्रीट लाइट के खंभे गड़ेंगे। अगर ध्यान से देखें तो जो पुराना दृश्य है हमारे इस रीजन का और जो आज का दृश्य है उसमें काफ़ी बदलाव है। और कहीं ना कहीं यही जो सपना हमने देखा था, आम जनता ने, हमारी Bokaro Reports की पूरी टीम ने, जो लगातार हम हर बार कहते आ रहे थे कि बदलाव चाहिए, बदलाव चाहिए, आज वो बदलाव नज़र आ रहा है, जिसके लिए हम सेल प्रबंधन का कई धन्यवाद भी देते हैं। साथ ही साथ हम अमरेंद्र प्रकाश जी का भी काफ़ी धन्यवाद देना चाहेंगे, जो वो उन्होंने हमें और हमारे बोकारो के शहरवासियों को इस बदलाव की करण को दिखाई, जिसकी हम लगातार बात कर रहे थे। हमारा सपना था कि हम फिर से अपने शहर बोकारो स्टील सिटी को स्वच्छ, सुंदर और समृद्ध देखना चाहते हैं। अब कहीं ना कहीं ये आभास हो रहा है कि ये सपना पूरा होने वाला है, लेकिन कब पूरे होना, पूरा होने वाला है ये अभी पता नहीं है। हम देख रहे हैं कार्य प्रगति में है, शहर में हर तरफ कार्य चल रहा है, प्रगतिशील है, लेकिन कहीं ना कहीं धीमा भी है, प्रक्रिया धीमा है, तेज भी हो सकता है। अब देखते हैं कि कितने जल्दी से हम फिर से अपने बोकारो स्टील सिटी को स्वच्छ, सुंदर और समृद्ध देख पाते हैं। जानने के लिए जुड़े रहें Bokaro Reports के साथ। धन्यवाद।